क्या आप भी अपना पॉडकास्ट बनाने की सोच रहे हैं? तो एंकर ट्राई कीजिए। ये पॉडकास्ट बनाने का सबसे आसान तरीका है। नंबर एक, ये फ्री है। नंबर दो, इसमें कई सारे ऐसे टूल्स हैं जो आपको अपने फ़ोन और कंप्यूटर पर रिकॉर्ड और एडिट करने की फैसिलिटी देते हैं। और नंबर तीन, आप अपने पॉडकास्ट को डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं, जिससे इसे स्पॉटिफाई और दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर सुना जा सके। डाउनलोड कीजिए फ्री एंकर ऐप या विजिट कीजिए एंकर डॉट एफ पर अपना पॉडकास्ट स्टार्ट करने के लिए। एक गीत सौ अफसाने।
Radio Playback India.
एक गीत सौ अफसाने की एक और कड़ी के साथ हम फिर हाजिर हैं। नमस्कार संज्ञा का। फ़िल्म संगीत की रचना प्रक्रिया और विभिन्न पहलुओं से संबंधित रोचक प्रसंगों, दिलचस्प किस्सों और यादगार घटनाओं को समेटता है रेडियो प्लेबैक इंडिया का ये साप्ताहिक स्तंभ। विश्वसनीय सूत्रों से प्राप्त जानकारियों और हमारे शोधकर्ताओं के निरंतर खोजबीन से इकट्ठा किए तथ्यों से परिपूर्ण है एक गीत सौ अफसाने की ये श्रृंखला। आज के अंक के लिए हमने चुना है वर्ष 1960 की मशहूर फ़िल्म काला बाज़ार का गीत रिमझिम के तराने लेके आई बरसात। मोहम्मद रफ़ी और गीता दत्त की आवाज़ें। गीतकार शैलेंद्र और संगीतकार सचिन देव बर्मन। क्यों इस गीत के लिए चुनी गई गीता दत्त की आवाज़, जबकि फ़िल्म में वहीदा रहमान का प्लेबैक कर रही थी आशा भोसले? क्या थी संगीतकार सचिन देव बर्मन की शर्त? क्यों गीता दत्त ने शुरू शुरू में इस गीत को गाने से मना कर दिया? एक रोमांटिक डुएट होते हुए भी क्यों इस गीत का इस्तेमाल महज एक प्लेबैक म्यूज़िक की तरह किया गया और वो भी आधा अधूरा? ये सब कुछ आज के इस अंक में। शोध और आलेख सुजॉय चटर्जी का है और आज इसे प्रस्तुत कर रहे हैं सुशील पी।
अभिनेत्री वहीदा रहमान ने फ़िल्म जगत में कदम रखा 1955 की तेलुगु फ़िल्म रोजुलु माराई से। इसके अगले ही साल फिल्मकार गुरुदत्त ने उन्हें हिंदी फ़िल्मों में ब्रेक दिया। फ़िल्म थी सीआईडी। इसमें वहीदा रहमान सह अभिनेत्री के रूप में नज़र आई, जबकि मुख्य नायिका थी शकीला। इसके बाद गुरुदत्त और वहीदा रहमान का साथ 1957 की फ़िल्म प्यासा और 1958 की फ़िल्म ट्वेल्व क्लॉक में हुआ। दोनों ही फ़िल्में सुपरहिट रही। और इन फ़िल्मों में गायिका गीता दत्त ने वहीदा रहमान के लिए प्लेबैक किया, जिनमें जाने क्या तूने कही, जाने क्या मैंने सुनी, बात कुछ बन ही गई, जाने क्या तूने कही। और कैसा जादू बलम तूने डाला बहुत लोकप्रिय हुए, पर गुरुदत्त, वहीदा रहमान और गीता दत्त की इस शानदार तिकड़ी को बहुत जल्द ही किसी की बहुत बुरी नज़र लग गई। गुरुदत्त और वहीदा रहमान के संबंध को लेकर मीडिया में अफवाहें उड़ने लगी और बात यहाँ तक आ पहुँची कि गुरुदत्त और गीता दत्त के रिश्ते में दरार पड़ने लगी। 1959 की फ़िल्म कागज़ के फूल में गीता दत्त ने वहीदा रहमान के लिए एक बच्चों का गीत गाया, एक, दो, तीन, चार और पाँच। और यही गीता दत्त का गाया अंतिम गीत था जिसमें वहीदा रहमान ने लिपसिंग किया। फ़िल्म का अन्य और सबसे मशहूर गीत, वक्त ने किया क्या हँसी सितम, तुम रहे न तुम, हम रहे न हम, वक्त ने किया। ये भी वहीदा रहमान पर ही फिल्माया गया है, पर गीत को एक पार्श्व संगीत के रूप में प्रयोग किया गया है। एक सुप्रसिद्ध संगीतकार के साथ व्यक्तिगत बातचीत के दौरान ये पता चला कि मीडिया में तरह तरह की बातें होने की वजह से गीता दत्त वहीदा रहमान के लिए प्लेबैक नहीं करना चाहती थी। कागज़ के फूल फ़िल्म की असफलता का गुरुदत्त के मानसिक स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ा। उन्हीं दिनों विजय आनंद की फ़िल्म काला बाज़ार बन रही थी, जिसमें देवानंद, वहीदा रहमान और नंदा अभिनय कर रही थी। उन दिनों लता मंगेशकर और सचिन देव बर्मन के बीच अनबन की वजह से दोनों साथ में काम नहीं कर रहे थे, इसलिए बर्मन दादा के गाने आशा भोसले और गीता दत्त गा रही थी। फ़िल्म काला बाज़ार के गाने बर्मन दादा चाहते थे कि गीता दत्त गाएँ और उन्होंने गीता दत्त के अंदाज में गाने कंपोज भी किए थे। पर वहीदा और गीता दत्त वाली समस्या के चलते इस फ़िल्म के गीतों के लिए अंत में ये निर्णय लिया गया कि आशा भोसले वहीदा और हेलन का पाश गायन करेंगी, सुधा मल्होत्रा नंदा का और गीता दत्त देंगी प्लेबैक लीला चिटनिस का। इस तरह से आशा भोसले ने वहीदा के लिए साँझ ढली दिल की लगी थक चली पुकार के और सच हुए सपने तेरे गीत गाए, तो हेलन के लिए संभालो संभालो अपना दिल गाया। उधर गीता दत्त और सुधा मल्होत्रा का गाया भजन ना मैं धन चाहूँ ना रतन चाहूँ लीला चिटनिस और नंदा पर फिल्माया गया। बात यहाँ तक ठीक चल रही थी, पर फ़िल्म के एक अन्य गीत के लिए मुसीबत आन खड़ी हुई।
गीत था रिमझिम के तराने लेके आई बरसात, एक रोमांटिक डुएट जो फिल्माया जाना था देवानंद और वहीदा रहमान पर। दादा बर्मन ने यह ऐलान कर दिया कि ये गीत सिर्फ़ और सिर्फ़ गीता दत्त ही गाएँगी, चाहे कुछ भी हो जाए। उनके अनुसार आशा भोसले बहुत अच्छी गायिका हैं, पर इस गीत के साथ न्याय केवल गीता दत्त ही कर सकती हैं। उन्होंने साफ़ कह दिया कि अगर गीता दत्त नहीं गाएँगी तो वो ये गीत नहीं देंगे। अब विजय आनंद और देवानंद को पता था कि ये गीत फ़िल्म का एकमात्र डुएट है और श्योर शॉट हिट रहेगी। इस गीत को वो किसी भी हाल में खोना नहीं चाहते थे। इसलिए अब बारी गीता दत्त जी को मनाने की थी, पर गीता जी ने भी ये कहकर मना कर दिया कि वहीदा रहमान के लिए वो गीत गाएँगी तो लोग बातें बनाएँगे और वो इन सबसे दूर रहना चाहती हैं। अब क्या किया जाए? सभी की समस्याओं का समाधान हेतु एक फैसला लिया गया। ये तय हुआ कि गीत मोहम्मद रफ़ी और गीता दत्त ही गाएँगी, पर गीत को एक बैकग्राउंड सॉन्ग की तरह फिल्माया जाएगा, यानी कि वहीदा रहमान गीता दत्त के गाए गीत पर लिपसिंग नहीं करेंगी। इतना ही नहीं, फिल्मांकन में भी इस बात का पूरा पूरा ख्याल रखा जाएगा कि गीता दत्त की आवाज़ पर वहीदा रहमान को बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंटली ना दिखाया जाए। अनिच्छा के बावजूद गीता दत्त ने इस प्रस्ताव को स्वीकृति दे दी। बर्मन दादा खुश हो गए और गीत रिकॉर्ड हो गया और बन गया एक क्लासिक रफी गीता दत्त डुएट। दोस्तों, अभी जितनी भी बातें हमने कही, उन सबकी विश्वसनीयता का प्रमाण है इस गीत का पर्दे पर फिल्मांकन। आइए अब इसी फिल्मांकन की बात करें। गीत शुरू होता है एक छोटे से प्रिल्यूड के साथ, जिसमें समुंदर की मचलती लहरें किनारे से टकराती हुई दिखाई जाती है। मुखड़े की पहली पंक्ति में रफी साहब गाते हैं, रिमझिम के तराने लेके आई बरसात। इस पर फ़िल्म में समुंदर के लहरें ही दिखाई देती हैं। फिर गीता दत्त की आवाज़ में याद आए किसी से वो पहली मुलाकात, पर फ़िल्म में समंदर की लहरें और फिर उसके बाद मुंबई की फुटपाथ पर बारिश में पैदल चलती हुई दो औरतें। मुखड़ा रिपीट होता है, जिसमें रफी साहब और गीता जी दोनों की पंक्तियों पर देवानंद का क्लोजअप ही देखने को मिलता है।
इसके बाद रफ़ी साहब की पंक्ति वापस आती है, रिमझिम के तराने लेके आई बरसात। और अब की बार बिल्कुल अंत में वहीदा जी के चेहरे की एक झलक बस दिखाई दे जाती है और वो भी फेड इन फेड आउट होती हुई। इंटरल्यूड म्यूज़िक के समय पर्दे पर वहीदा रहमान ज़रूर नज़र आती हैं, पर जैसे ही गीता दत्त अंतरा शुरू करती है तो दृश्य क्लोजअप से लॉन्ग शॉट में बदल जाता है। इस तरह से अलग अलग दृश्यों के फेड इन फेड आउट पूरे गीत में चलता रहता है और ख़ास तौर से वहीदा रहमान कुछ कम कम ही क्लोजअप में दिखाई देती हैं। गीत में कुल तीन अंतरे हैं, पर फ़िल्म में केवल दो अंतरे ही रखे गए और दो अंतरों के बाद मुखड़ा पूरा होने से पहले ही गीत काट दिया जाता है। फ़िल्म में गीत की अवधि दो मिनट से भी कम है। इतने खूबसूरत युगल गीत के साथ ऐसा सौतेला व्यवहार अफसोसजनक है। पर इस बात की दाद देनी पड़ेगी कि उस जमाने में हर किसी के लिए लोगों में कितना सम्मान होता था। निर्माता, संगीतकार, अभिनेत्री और गायिका हर किसी की इच्छा और शर्तों का सम्मान करते हुए एक विन विन सिचुएशन तय किया गया ताकि इतने सुंदर गीत से फ़िल्म वंचित न रह जाए। और हम श्रोताओं को मिली शैलेंद्र, सचिन देव बर्मन, मोहम्मद रफ़ी और गीता दत्त की एक बेहतरीन रचना। बड़े अफसोस की बात है कि फ़िल्म काला बाज़ार का ये गीत वहीदा रहमान पर फिल्माए गीता दत्त का आखिरी गीत सिद्ध हुआ। इसी साल, यानी 1960 में वहीदा रहमान और गुरुदत्त के अभिनय से सजी गुरुदत्त द्वारा निर्मित एक फ़िल्म आई चौदहवीं का चाँद। इस फ़िल्म में गीत संगीत का पक्ष संभाला शकील बदायूनी और रवि ने। हालाँकि इस फ़िल्म में गीता दत्त ने एक गीत गाया था, बालम से मिलन होगा शर्माने के दिन आए, पर यह वहीदा रहमान पर फिल्माया नहीं गया। दोस्तों, इस गीत के पीछे भी यादगार कहानी छुपी हुई है, जिसे हम एक गीत सौ अफसाने के आने वाले किसी अंक में शामिल करेंगे। फ़िलहाल यही बताना चाहेंगे कि चौदहवीं का चाँद फ़िल्म के बाद अगले ही साल, यानी कि 1961 में गुरुदत्त और वहीदा रहमान की साथ में की हुई अंतिम फ़िल्म आई साहिब, बीबी और गुलाम। इस फ़िल्म में आशा भोसले ने वहीदा रहमान का प्लेबैक किया और गीता दत्त ने मीना कुमारी का। इस फ़िल्म के बाद कभी गुरुदत्त और वहीदा रहमान ने साथ काम नहीं किया और न ही गीता दत्त ने वहीदा रहमान अभिनीत किसी फ़िल्म में गीत गाया।
वहीदा रहमान के शुरुआती दौर में शमशाद बेगम और गीता दत्त ने उनका प्लेबैक किया। फिर आशा भोसले ने उनके लिए कई गीत गाए, फिर लता जी ही सबसे अधिक गीत उनके गाने लगी। 1964 में गुरुदत्त साहब अचानक गुजर गए। गीता जी भी बीमार पड़ गईं और वो भी कुछ ही सालों के भीतर इस दुनिया से विदा ले ली। और दोनों अपने पीछे छोड़ गए बेशुमार फ़िल्में, सदाबहार नगमे, जिन फ़िल्मों को हम आज तक जीते हैं, जिन नगमों को हम आज भी गुनगुनाते हैं। और ऐसा ही एक नगमा है, रिमझिम के तराने लेके आई बरसात, जिसकी बातें आज हमने की। रिमझिम के तराने लेके आई बरसात, याद आए किसी से वो पहली मुलाकात। रिमझिम के तराने लेके आई बरसात, याद आए किसी से वो पहली मुलाकात। रिमझिम के तराने लेके आई बरसात।
तो दोस्तों, यहाँ पर आकर पूरी होती है एक गीत सौ अफसाने की आज की कड़ी। आशा है आपको पसंद आई होगी। शोध और आलेख सुजॉय चटर्जी का, वाचन स्वर सुशील पी का और प्रस्तुति संज्ञा टंडन की। तो अब आज के लिए दीजिए इजाज़त। अगले हफ़्ते फिर मिलेंगे एक और गीत की जानकारी के साथ। नमस्कार। एक गीत सौ अफसाने।
Radio Playback India.